तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. तो भाई ट्रिपल एच ने कहा कि हम लोग नए एरा की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, नए एरा में एंटर कर चुके हैं। तो क्या सही में हम लोग नए एरा के अंदर एंटर कर चुके हैं? एंड क्या नए एरा का मतलब ये है कि PG era slowly slowly end हो रहा है? Because भाई लगता ऐसा ही है। एंड WWE नेटफ्लिक्स पे जाने वाली है मंडे नाइट रॉ को लेके, तो वहाँ पे पहले से ही रूमर्स है कि जो नेटफ्लिक्स वाले हैं कुछ ज़्यादा फ्रीडम देंगे WWE को। तो अगर WWE को फ्रीडम मिलेगी तो रेसलर्स को भी फ्रीडम मिलेगी एंड वो शायद प्रोमोज और ज़्यादा बेटर दे पाएंगे। अब ऐसे में रेसलिंग ऑब्जर्वर न्यूज़ लेटर की तरफ से अभी अपडेट निकल के सामने आ रही है, जहां पे कहा गया है there is a recognition in WWE that going further in the direction of allowing top talents to not adhere to PG guidelines will draw a younger audience as it did 25 years ago, but they also don't want to be in a position where sponsors are squeamish, so it's a balancing act. कहा गया है कि WWE ना धीरे धीरे अब ऐसे आगे बढ़ रही है, कोशिश में लगी है कि जो टॉप के टैलेंट्स हैं ना उनको ये PG गाइडलाइंस फॉलो करने के लिए ना बोला जाए। टॉप टैलेंट्स मतलब rock हो गए, जॉन सीना हो गए, रोमन रेंस हो गए, cody rhodes तो भाई अगर नहीं भी फॉलो करते हैं स्क्रिप्ट तो भी PG Era में ही रहेंगे, because भाई अभी वो बेबी फेस हैं तो वो फैंस को वो कस वर्ड्स नहीं सुनाएंगे हमेशा। rock वगैरह हो गया, जो टॉप हील सुपरस्टार्स हो गए, उनके लिए WWE इस चीज़ को अलाउ करने वाली है कि आप PG गाइडलाइंस फॉलो मत करो। अब ऐसा भी नहीं है कि WWE चाहती है कि सारे के सारे सुपरस्टार्स नन PG हो जाए एंड कोई कुछ भी बोल रहा है, कुछ भी चल रहा है शो में, वो भी नहीं कर सकते, because अगर ऐसी चीज़ें होती है तो स्पॉन्सर जो है भाई पीछे हट जाएंगे एंड WWE को फाइनेंशियल लॉस होने लगेगा। तो अभी करेंटली माइंडसेट बैक स्टेज ऐसा है कि बैलेंस करके चलते हैं, कुछ टॉप के जो सुपरस्टार्स है वो कस वर्ड्स या फिर और भी ऐसी चीज़ें जो कि PG Era के अंदर अलाउड नहीं थी वो बोल पाएंगे, कर पाएंगे, एक्शंस में दिख पाएगा उनके। बाकी सबके लिए ये चीज़ अभी नहीं होने वाली है, लेकिन धीरे धीरे अगर WWE इस डायरेक्शन में आगे बढ़ती है एंड उन्हें बिलीव होता है कि स्पॉन्सर्स को भी कुछ नहीं होगा, तो then yes WWE इस चीज़ को शायद बिल्कुल कंप्लीटली वैनिश कर देगी, यानी कि PG Era कंप्लीटली एंड हो जाएगा। हालांकि ये चीज़ काफ़ी मुश्किल है because sponsor से WWE का मेन रेवेन्यू जनरेट होता है, तो उसके साथ खिलवाड़ तो वो नहीं करना चाहेंगे, लेकिन अभी के हिसाब से एक्सपेरिमेंट करेंगे जरूर से टॉप टैलेंट्स के साथ। एंड शायद rock के साथ हमने जो देखा, rock के जो प्रोमोस थे वो उसके काफ़ी मैसिव टीजर्स भी थे। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि मैन Becky Lynch को लेकर। तो सेथ रॉलिंस की तरह Becky Lynch भी टाइम ऑफ लेने वाली है WWE से, ऐसा कुछ बताया जा रहा है। अपडेट आप लोग देख सकते हो कि Becky Lynch is believed to be taking time off from WWE TV. अब ये कितना लंबा टाइम ऑफ होगा वो नहीं पता, कितने लेंथ का होगा, लेकिन हाँ टाइम ऑफ इनका भी है। सेथ रॉलिंस जो कि इनके हस्बैंड है उनका तो भाई हमें पता है कि तीन चार हफ्ते का होगा, ऐसा हमने सुना है, अभी वो भी कंफर्म नहीं है। लेकिन Becky Lynch का भाई कोई ऐसा एज सच कॉन्क्रीट नहीं है, कंफर्म नहीं है कि वो कितने लंबे टाइम के लिए टाइम ऑफ लेने वाली है। हार गई WrestleMania के अंदर भाई, काफ़ी बुखार के अंदर फेस करा उन्होंने रिया रिप्ली को। इवन रिया रिप्ली भी मैच से पहले पैनिक अटैक फेस कर रही थी, तो पता नहीं भाई उस मैच में किसकी नज़र लग गई थी, लेकिन दोनों ने इतने प्रॉब्लम्स के बावजूद एक बहुत अच्छा मैच दिया। एंड अभी के हिसाब से Becky Lynch लीव लेने वाली हैं WWE से, टाइम ऑफ लेंगी। बैकी का तो ऐसा हमेशा सा हो गया, हारने के बाद लीव, हारने के बाद लीव, हारने के बाद लीव, तो ये वापस से वही चीज़ है। सेथ रॉलिंस की तरह Becky Lynch भी टाइम ऑफ लेने वाली हैं, तो ये कुछ है Becky Lynch को लेकर अपडेट। अगली स्टोरी कवर करते हैं गाइस जो कि है Stone Cold Steve Austin को लेकर। तो भाई टेक्सास रैटल स्नेक WrestleMania 40 के लिए रूमर थे, लेकिन वो नहीं आए। बहुत सारी अपडेट्स थी, बहुत सारे रूमर्स थी, लेकिन नहीं आए। इसके पीछे का रीजन क्या है, देखो बताया ये गया था ना कि WrestleMania में वो आएंगे रोमन कोडी के मैच के एंड में, जब rock अटैक करने वाले होंगे कोडी पे, तभी स्टोन कोल्ड आके rock पे अटैक कर देंगे एंड वो रोक लेंगे rock को कोडी को कॉस्ट करने से। लेकिन क्या हुआ कि जो स्टोन कोल्ड के शूज थे वो अंडरटेकर ने फिल करे, अंडरटेकर आए, चोक स्लैम लगाया rock को एंड उसके बाद कोडी की इनडायरेक्ट हेल्प कर दी, डायरेक्ट ही कर दी, इनडायरेक्ट तो क्या, लेकिन स्टोन कोल्ड क्यों नहीं आए, इसको लेकर अपडेट है डेव मेल्टजर की तरफ से। कहा गया है Stone Cold Steve Austin was originally earmarked for the spot at the end of Cody Rhodes versus Roman Reigns at WrestleMania 40, but in the end WWE and Austin could not reach a financial agreement and as a result Undertaker was put in his place. तो कहा गया है कि स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन जो है ना ओरिजिनली प्लान्ड थे एंड कहा जा रहा था कि वो रोमन कोडी के मैच के एंड में आएंगे, अंडरटेकर ने जो करा वो वो करते हैं। लेकिन एंड में क्या हुआ कि WWE ना आ नहीं पाई ऑस्टिन के साथ, यानी स्टोन कोल्ड के साथ एक फाइनेंशियल अग्रीमेंट पे एक डील साइन नहीं हुई रेसलमेनिया 40 के लिए एंड इस वजह से अंडरटेकर ऑस्टिन की जगह हमें रेसलमेनिया में देखने को मिले, यानी कि बैक एंड फोर्थ हुआ स्टोन कोल्ड एंड WWE के बीच में एंड एक फाइनेंशियल अग्रीमेंट नहीं हो पाया एंड इसी वजह से स्टोन कोल्ड हमें रेसलमेनिया में नहीं देखने को मिले, तो उनके जगह अंडरटेकर आए। हालांकि भाई उस टाइम थोड़ा लग रहा था कि अंडरटेकर कहाँ से आ गए, लेकिन उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अंडरटेकर की भी हिस्ट्री रही है, चाहे आप rock के साथ देख लो भाई, चाहे आप रोमन रेंस के साथ देख लो, तो इतिहास तो है। हाँ भले ही rock एंड स्टोन कोल्ड का बहुत ज़्यादा सेंस बनता, लेकिन ठीक है जब ऑलरेडी मैच इतना हिट है, एवेंजर्स एंड गेम वाली चीज़ होगी, तो इतना तो क्या ही है भाई। अगर फाइनेंशियल डील नहीं हो पाई, कुछ भी नहीं हो पाया अग्रीमेंट, तो भी चलता है। अंडरटेकर भी आया तो बहुत सही हुआ। एंड ये कुछ अपडेट, इस वजह से स्टोन कोल्ड हमें नहीं देखने को मिले, वरना स्टोन कोल्ड का स्टनर हमें रेसलमेनिया 40 में देखने को मिलता। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में एंड ये कल के फ्राइडे नाइट smackdown से रिलेटेड। शायद हमें पता चल चुका है कि cody rhodes किसको फेस कर सकते हैं अपनी undisputed championship के लिए बैकलैश 2024 में, मतलब वो अपनी टाइटल किसके अगेंस्ट डिफेंड कर सकते हैं। रसल वोट्स का कहना है कि कल के smackdown में एक टूर्नामेंट हमें देखने को मिलेगा, आप लोग देख सकते होगे। बेसिकली अमेरिका में आज है, हमारे यहाँ तो कल है। Tonight SmackDown is set to feature two triple threat matches to name a brand new number one contender. As of now those matches are Kevin Owens versus Rey Mysterio versus AJ Styles and Santos Escobar versus LA Knight versus Bobby Lashley, with the winners going one on one next week. कहा जा रहा है कि smackdown में हमें दो ट्रिपल थ्रेट मैचेस देखने को मिलेंगे एक नंबर वन कंटेंडर डिसाइड करने के लिए। यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो दो मैचेस हैं ट्रिपल थ्रेट वो कुछ इस तरीके से हैं, Kevin Owens versus Rey Mysterio versus AJ Styles and Santos Escobar versus LA Knight versus Bobby Lashley. तो ये दो अलग अलग ट्रिपल थ्रेट मैचेस हैं। इन दोनों में से भाई जो दो विनर्स निकल के सामने आएंगे वो अगले वीक एक दूसरे को फेस करेंगे एंड उसके बाद हमें वहां से एक नंबर वन कंटेंडर मिलेगा। बट किस टाइटल के लिए, क्वेश्चन तो यही है कि किस टाइटल के लिए। कल cody rhodes प्रेजेंट होने वाले हैं smackdown में एंड हमें पता है कि लोगन पॉल टाइम ऑफ लेने वाले हैं एंड अभी वो बैकलैश में कंपीट वगैरह नहीं करेंगे। तो smackdown में भाई सिंपल सारी बात है कि कोडी आएंगे अपनी टाइटल लेके, तो वहां से उनका नंबर वन कंटेंडर डिसाइड होगा, because Damien priest की स्टोरी अलग चल रही है। इंटरकॉन्टिनेंटल championship के लिए चैड गेबल जाएंगे अगले हफ्ते मंडे नाइट रॉ में and US title Logan Paul के साथ है, तो वो अभी साइड ही है। तो अभी भाई ऐसे में सिंपल सारी बात है कि जो undisputed TITLE है उसके लिए टूर्नामेंट है, काफ़ी ईजी टू गेस है। एंड अब ऐसे में यही छह सुपरस्टार्स हैं, Kevin Owens, Rey Mysterio, AJ Styles, Santos Escobar, LA Knight, Bobby Lashley, इन छहों में से कोई एक ही होने वाला है जो कि कोडी को बैकलैश में फेस करेगा। अब मैं यहाँ पे भाई एजे स्टाइल्स को पिक करना चाहूँगा, मैं चाहूँगा एजे स्टाइल्स इनका मैच हो। आप किसको चाहोगे कॉमेंट करके आप लोग जरूर से बताना। बात करते हैं गाइस अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में। तो अभी आपने भाई बहुत सारी अपडेट सुन ली होगी Rock vs Cody के मैच के लिए। पिछली वीडियो में मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया कि Rock vs Cody अभी के हिसाब से अगले साल के लिए प्लान है, अगले साल WrestleMania के लिए, because rock WrestleMania में फेस करना चाहेंगे कोडी को, ऐसा कुछ कहा गया है मेल्टजर की अपडेट में। अब इसमें कितनी सच्चाई कितनी नहीं भाई वो बाद में पता चलेगा, अभी WrestleMania को बहुत टाइम है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर वो रिपोर्ट सही है तो शायद Rock vs Cody का मैच TITLE Vs TITLE भी हो सकता है, भले वो WrestleMania में हो चाहे समर स्लैम में हो, कहीं भी हो, लेकिन मैच तो होना ये तो हमें पता है। तो ये जो मैच होने वाला है भाई ये TITLE Vs TITLE हो सकता है। कोडी डिफेंड करेंगे अपनी undisputed title and Rock defend करेंगे अपनी पीपल्स चैंपियनशिप, जो rock के पास कस्टम बेल्ट है। The Wrestling Observer reports that the Rock has been putting ideas on the table to possibly defend the people's championship if necessary. कहा जा रहा है कि rock जो है ना WWE को आइडियाज पिच कर रहे हैं कि अगर जरूरत पड़े तो अपनी पीपल्स चैंपियनशिप भी ऑन द लाइन रख सकते हैं। अब ऐसे में भाई हमने देखा अभी इसका एक प्रीव्यू मंडे नाइट रॉ में टाइटल एक्सचेंज, rock कह रहे थे कि मुझे तुम्हारी टाइटल टच करनी है, तो कोडी कहते हैं तभी टच करने दूंगा जब तुम मुझे अपनी टाइटल टच करने दोगे। तो ये एक तरीके से हमें टीजर मिल भी गया था। एंड जब ये मैच होगा undisputed championship का तो rock भी अपनी टाइटल ऑन द लाइन रखेंगे, सिर्फ टाइटल ही नहीं बल्कि एक तरीके से अपना जो उनका पूरा कैरेक्टर है पीपल्स चैंपियन वाला वो भी दांव पे रख देंगे कि अगर मैं हारा तो तू पीपल्स चैंपियन, साथ में टाइटल भी तेरी, लेकिन अगर तू हारा तो तेरा टाइटल मेरा, ऐसा कुछ। तो ये बताया जा रहा है कि TITLE Vs TITLE match भी हो सकता है जब भी rock कोडी का मैच हो। अब चाहे अगले साल WrestleMania में होता है, चाहे समर स्लैम में, चाहे रॉयल रंबल में, चाहे कहीं पे भी हो जाए, चाहे सऊदी में हो जाए। अभी के हिसाब से गाइज इस वीडियो के लिए कुछ अपडेट्स थी, आई होप आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिलो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब तो जरूर से कर दें। आपको यहाँ पे WWE की न्यूज़ वगैरह सब कुछ सबसे पहले मिलती है। फॉलो कर सकते हैं मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। पिछली वीडियो भी चेकआउट कर लेना। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।